हेलो दोस्तों, Taste Bihar ka चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग chocolate brownie की रेसिपी बनाएंगे, वो भी विदाउट ओवन और एगलेस बनाएंगे हम लोग। आ, तो बहुत आसानी से बन जाता है दोस्तों, आप लोग भी एक बार इसको ज़रूर बनाइएगा और अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं इसको, मैंने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले हम लोग चॉकलेट लेंगे, डार्क चॉकलेट मैंने लिया है और उसको डबल बॉयलर से हम लोग थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे। जब मेल्ट हो जाएगा तो इसमें 100 ग्राम मैंने बटर लिया है, उसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। और मेल्ट हो जाएगा तो जो इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है दोस्तों, सिर्फ मेल्ट हो जाएगा तो उसको हम लोग हटा लेंगे चूल्हे पर से। तो उसको साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब हम लोग कुकर को थोड़ा सा 10 मिनट के लिए प्री हीट कर देंगे और इधर हम लोग बैटर का तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक मोल्ड को ग्रीस कर लेंगे, उसके ऊपर बटर पेपर रख के उसको भी थोड़ा सा ग्रीस कर लेना है। और ग्रीस करने के बाद इसको भी साइड में रख देंगे। अब हम लोगों ने ये जो चॉकलेट, डार्क चॉकलेट को मेल्ट किया है, उसमें एक कप मैदा, आधा कप कैस्टर शुगर और दो चम्मच कोकोआ पाउडर, उसको अच्छे से छान लेना है। अब इसमें हम लोग आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। सॉफ्ट हैंड से मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद इसमें वन थर्ड कप दही मिलाना है और एक टीस्पून के लगभग वेनिला एसेंस, इसको भी मिक्स करके अच्छे से इसका बैटर रेडी कर लेना है। इसका बैटर दोस्तों ठीक ही होता है, देख सकते हैं आप इसका कंसिस्टेंसी। तो बैटर बन के रेडी है। अब हम लोग ये जो मोल्ड बना के रेडी किया है उसमें ये बैटर को अच्छे से डाल देंगे और थोड़ा सा टैप कर लेंगे और इसको अच्छे से प्री हीटेड कुकर में रख देना है। ध्यान से रखिएगा दोस्तों, कुकर गर्म है। तो इसको रखने के बाद ऊपर से सिर्फ इसको कवर कर देना है, इसको पैक नहीं करना है। मिनिमम 35 मिनट तक बेक करना है। तो देख सकते हैं दोस्तों 35 मिनट बाद ये कितना अच्छा कुक हो गया है, ब्राउनी बन के रेडी है। अब इसको हम लोग अच्छे से ठंडा होने के बाद कट कर लेंगे।
आप अपने चॉइस के अनुसार इसको कट कर सकते हैं। तो ब्राउनी बन के रेडी है दोस्तों। क्रिसमस पे आप लोग ज़रूर बनाइएगा और बच्चे का तो फेवरेट होता है। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक शेयर करना भी ना भूलिएगा दोस्तों। Thank you.